हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल पंजाबी राइडर अंडर स्कोर शीवम खन्ना तो आज हम एक छोटी सी सोलो राइड पर एक और चल पड़े हैं लास्ट बी आपके साथ मैंने बहुत सप्राइस खेला मगर आज मैं आपको पहली बता रहता हूं कि हम कहां जा रहे हैं हम रिशीकेश से होते वे नीलकंड महादेव मंदिर जा रहे हैं जैसा आप देख रहे हैं अब हम रिस्प्रापूल पहुंच चुके हैं हरीद्वार वा भी जाता है यह रस्ता आगे डैली भी चले जाता है तो आपको यहां से राइट लेना बढ़े करें लाइट से राइट जैसा आप देख रहे हैं अब यह टोल बूत हैड टोल प्लासा आगया है 500 मिटर पर और यहां पर टोल लगबग लगता है है मगर टू विलर्स का कोई टोल ली है यहां पर और कार्स अगारा का लगबग 95 टोल लगता है अब का यहां पर और यह लेंज हैं यहां पर बनीवी अब हमने टोल ब्लासा क्रॉस कर लिया है और आप यह आपको दिखाते हैं काफी अच्छा व्यू दिख रहा है यहां से बहुत ही अच्छा व्यू है बीच में रोड फोर लेन और दोनों तरफ जंगल अब यहां से आ रहा है एक बोर्ड अब हत हैं देरादून एयरबोर्ट टैन किलोमेटर रिशिके थाटी वन हरिद्वार थाटी सेवन तो यह डोई वाला पाइपास यहां से स्टार्ट हो जाता है अभी नया नया बना है यह आप देखिए लेफ्ट में एक रोड जा रही ह यह लच्छी वाला जाती है एक पिकनिक स्पॉट है यह देखिए हम आपको आप व्यू दिखाते हैं यहां का थोड़ा सा ग्रीन रिव गारा दूर दूर में थोड़ा से माउंटेंस हैं यहां पर कि यह देखिए एक प्लेन भी लैंड कर रहा है यहां से कि देखिए और आपके लिंए एक और यहां यह देखिए कावी अच्छा लिए इस नदी का नाप सांग रिवरर कि अच्छी बारशों में बहुत अच्छी चलती है यह देखिए जैसे आप देख रहे हैं कि यह पोड़ा प dazu यहां पर left को कि Jano है और देरा दून एरपोर्ट सेवन किलोमेटर अगर आप यह पुल चड़ेंगे तो आप हरीदवार और टैली के लिए निकल जाएंगे हमने यहां नहीं जाना हमने लेफ्ट यहां से स्लाइट लेना है तो हम यहां से हम स्लाइट ले रहे हैं कि यह देखिए यहां पर हम लगवक पहुचने वाले हैं और उससे पहले का यह व्यूर्व है कि यह एक काम स्टार्ट चल रहा है यहां पर रेल्वे का काम जो है यह करन प्रयाग रेल्वे लाइन है कि से आपगो आने वाले टाइम में चार धाम की यात्रा करने में काफी अराम रहेगा आपको बता देंगा और काफी होटल्स तूरीड प्लेस एक्चलीय हो गई और काफी हो टिल्ड छान है तो आए जुरूर यहां पर भर च स्मारे हां का टूरीजम भी बड़े वैसे आपको सुनाई होगा उत्राखंड को देव भूमी भी का जाता है देवों की भूमी और रिशी केस को नाम इसले पड़ा है रिशी केस की रिशियों की नगरी रिशी केस का मतलब यह रिशियों की नगरी अमठे के भूम हाँ और कई लूकम में कैको अंट है यह दो इसले नाम सो उनके यह खला ठायरी दखbor Cena कि сообщ अधिन गुश्टके भूमी के बिश्टके आप अन्दर एंटर नघर यहां देखें का यह फेमेस गुर्दवारा रहे हमकून साथ यह देखिए सीधा रस्ता जा रहा है एक भी सीधा रस्ता मात lib के लिए जा रहा है अगर आप फोर वेल सो to सकते हैं अगाफी ट्राविक हो रहा है बीजा मोग रहा है आह से यह देखे एक नहीं हो अलग है यह देखिए यह है हमारी माघंगा हर हर गंगे जय माघंगे यह देखिए सामने हनुमान जी की पिचर बनी यह फोटो बनी भी जो माघंगा को परणाम कर रहे हैं और यहां से हमने लेफटन लेना है कि राम जूला के लिए कि देखिए यहां पर काफी दूर दूर से लोग आते हैं और यह काफी इस जगह पर भीड़ रहती है तो हम यह चोटी वाला की तरफ निकल चुके हैं यह बसागे हलका से चलिए आपको यह देखिए चोटी वाला रेस्टुनेंट आकर सेन्स सिक्स्ट तो यह है यहां का फेमस चोटी वाला है कि दो रेस्टुनेंट आपर कि देखिए अगर आप दिल्ली से और देरादून से जा रहे हैं तो आप इस रस्ते से हाएंगे दो आपको मैंने पस्टाय मैं महाथे के लिए मंदिर के लिए पहे पार फोर्विलर्श के लिए वह टोल लगता है कि आपी अच्छा न जा रहा है यहां का तोड़ी सी रोड खराब हो जाती अक्सर यहां पर आपको छोटे-छोटे इस टाइब के पानी के वह भी मिलेंगे यहां पर रोड में आते वे पानी के कि यह देखिए कि आपने देखा है कि का भी मतलब रस्ता टोड़ी लगबागा थोड़ा सा अडवेंचर है कि नॉट सो यहां देखिए यह रिवर राफ्टिंग हो रही है नीचे यह देखिए आपको जूम करकर दिखा रहा हूँ कि यहां पर लगता है कुछ टाइम पहले यह नदी आई उपर से लगता है यहां पर कहीं बादल फटा होगा तो यह ऐसी बिलकुल पहाड में के बीच में नदी आरी उपर से भन गिर यह और यहां लगब बादल फटा होगा तो इस वैसे ऐसा हो रहा है यूद दिख रहा है कि बागी विउब तो बहुत अच्छा है यहां का कि आज देखें यहां पर रस्ते में बहुत अच्छा और व्यू दिखा है आपको दिखायते हैं कि भहुत ही अच्छा व्यूस है चो नीलकर महादे मंदिर है पोडी गड़वाल में आता है गंगा के राइट साइड में पोड़ी गड़वाल बरता है कि ते और लाइट साइड टीरी छितर बरता है यह देखे लगबग हम पूशने वाले हैं और यह लगबग हम पूरा वियू देखे कितना बड़ी हो रहा है आगा तुरका आपको दिखाएं और यह देखें पीछे का लगबग पूरे जो है हम पूरे पाड़ों की लगबग हाइट पे एक बराबर हाइट पे पहुंच चु पारकिंग आगी है पार पारकिंग तक पहुंच चुक्यें लगबग नील कर आने वाला एंदेर हो or मौंच चुक्याने लिड souven्ऻ Jadi जैसा कहते हैं कि निलकंड महादेव मंदिर एक तीनों तरब परवत एक परवत का नाम मनिकुट और विश्णुकुट और भ्रहमकुट कलाता है उन दोनों के बीच में बसाव है और निलकंड महादेव मंदिर निलकंड इसने पड़ा कि जब समुंदर मंथन हुआ था समुंदर मंथन में जो विश्ण निकला था वह महादेव ने यहां पर आगे पिया था विश्ण को पिया था और उनका उन्होंने उनका कंट नीलकंट के तेना नीलकंट में नीला हो गय था उन्होंने महापारवती ने उनकी तो महापर गले पर उनको हाथ रखके रोग दिया था और तभी से यह नीलकंड महादेव मंदिर के लाता है अब भूट ही यहां पर अक्सर सावन में शिवरातरी में बहुत बीड़ होती है लोग सावन में आते हैं तो काफी रहती है यहां पर यह देखिए आगा मौसम भी काफी अच्छा हो चुका है अब काफी लगबक बारिश वाला मौसम हो चुका है अ थामा निल्कंड मादे मंदिर पहुंच रहे हैं आपको दिखाते हैं हम दर्मसाले यहां कि काफी लगबक थोड़सा है बीड़ यहां पर आज पिए मादे मंदीर में तुम यह निल्कंड मादे मंदीर आने वाला है यह चोटे छोटे रेश्टरेंट स्टार्ट हो गये ह हमारे पर बाइक है तो हम आगे चले जाएंगे पूरा मंदिर तक हम आगे तक जा रहे हैं पुरा मंदिर के देखे आप पसता कि यह देखे हम यहां पहुंच के हैं नीलकंड महादे मंदिर तो हम यहां से परशाद लेंगे आप लेने के लिए काफी लोग हैं मल सब एक साथ रहते हुआ यह नहीं तो यह यहां पर निलकण महाधे मंदिर यह देखें यहां का वियू का आप आठाब देख रेहे हैं utter नििकन्ड महादेव वंदिर अंदर एंटर हो ऑचुके हैं और काफी यहां लाईने लगी है और अंदर हम जा रहे हैं और हर्हर महादेव करके आगे हैं निलकन्स मंदिर के मादेव के अंदर वीडेयो ज़ाना रालॉड नहीं है आयँके यहां का प्राचिम पानी है, लोग इहां आते हैं, इसमें चनान करते हैं, और फिर करना जाते हैं, अब काफी लोगों काम करती है, यहां तौन आते हैं, मुहाद दोके हम भी गए हैं झाल झाल झाल